हाँ, यहाँ बोलने के लिए सही है, घर पे तो बोलने नहीं देती वो घर वाली। हाँ, यही आवाज निकल रही है तुम्हारी। बहुत शानदार काव्य पाठ किया मणिका दुबे ने, एक बार ताली बजा दो। बहुत प्यार मोहब्बत की बात की, और जो ताली उछल उछल के बता बजा रहे थे उससे पता चल रहा था तुम्हारा करेक्टर किस तरीके का है। मैं समझ रहा था सारी स्थितियां बलिया वालों, लेकिन एक बात बता दूं, ये प्यार मोहब्बत की स्थिति ज्यादा अच्छी नहीं होती। मोहब्बत अगर खामोश हो तो सजा देती है, आगाज से अंजाम तक मजा देती है, और खुश हो तो बन जाते हैं ख्वाबों के महल, वरना ये ईंट से ईंट बजा देती है। हाँ, ज्यादा उसमें चक्कर में मत रहो, बिल्कुल प्यार मोहब्बत का। बहुत सारे त्योहार आ गए, विदेशी त्योहार, एक प्रेम चौदस का त्योहार आ गया है। क्या स्थिति होती है प्यार करने वालों की। वो कनाट पर प्लेस में मिल गया एक भिखारी, फटे हाथ, बाल बिखरे हुए, दाढ़ी बड़ी हुई, सामने से आके बोला बाबूजी please give me five hundred rupees. मैं चौंक गया, भिखारी अंग्रेजी में भीख मांग रहा है। मैंने डांटा भी चक्कर क्या है? बोला जी आज वैलेंटाइन डे है। मैंने पूछा फिर? बोला जी अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट देना चाहता हूं। मैंने कहा तू भिखारी होकर गर्लफ्रेंड रखता है? बोले जी उसी ने भिखारी बनाया है। तो स्थिति ऐसी है दोस्तों। ये बलिया महोत्सव अपने आप में एक बहुत ही अद्भुत महोत्सव है। इसमें तो मेरा पहली बार आना हुआ है। सोनू सिंह और प्रभांशु भाई हमारे अनुज हैं, और दयाशंकर सिंह जी हमारे बहुत पुराने राजनीति के भी साथी हैं और हमारे मित्र हैं। वो अभी शायद किसी व्यस्तता में हैं। मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं कि ये साहित्यिक सांस्कृतिक कार्यक्रम जो चलते हैं, इनके कारण समाज में एक चेतना बनी रहती है, एक सौहार्द बना रहता है, एक प्रेम का वातावरण बना रहता है। इसके लिए मैं चाहता हूं पूरा सदन एक बार तालियों से इस महोत्सव के लिए तालियां बजा दीजिएगा। और आज हमारे लिए एक सौभाग्य की बात और है, हमारे बीच में एक ऐसे व्यक्तित्व हैं जो गुरुओं की परंपरा के एक श्रेष्ठ उदाहरण जिनको माना जा सकता है। आदरणीय प्रोफेसर भीमसेन सिंह जी दिल्ली यूनिवर्सिटी में अठारह साल किरोड़ीमल कॉलेज के प्रिंसिपल रहे और उनके द्वारा दीक्षित शिक्षित विद्यार्थी पूरे देश और दुनिया में कहीं भारत का नाम रोशन कर रहे हैं। और साथ ही आदरणीय कृष्णा सिंह जी भी उनके साथ में हैं, मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं। और बहुत ज्यादा लंबी बात नहीं करूंगा, समय की सीमा है, हालांकि सीमा तो सचिन की है। हाँ हाँ, समझ में आए तो ताली बजा सकते हो। वो पड़ोसी देश से भले ही आई है लेकिन है तो सचिन की ही। बनारस की सुबह अनुपम अवध की शाम लाया हूं। थोड़ी देर मन के साथ सुनिएगा, बड़े बड़े कवि हैं, आप उनको सुनेंगे। पद्मश्री सुरेंद्र शर्मा जी जिनके मार्गदर्शन में आज अध्यक्षता में कार्यक्रम हो रहा है। मैं कहना चाहता हूं कि बनारस की सुबह अनुपम अवध की शाम लाया हूं, मोहब्बत का खजाना मैं तुम्हारे नाम लाया हूं, मोहब्बत का खजाना मैं तुम्हारे नाम लाया हूं, और रगों में रक्त भारत का यहाँ सबके ही बहता है, सुनाने में सभी को देश का पैगाम लाया हूं, सुनाने में सभी को देश का पैगाम लाया हूं। बहुत सारी बातें हैं करने के लिए, लेकिन कहीं से बात शुरू करनी है मुझे, और हलचल है बहुत सारी। हाँ, खींच ले भैया फोटोग्राफर, ये फोटोग्राफर किसी को भी निपटा सकते हैं। मैं कुछ पंक्तियों से बात शुरू करना चाहता हूं और आपका मन चाहता हूं।
जी स्वागत।
एक अलग तरीके से पढ़ता हूं, आज मंच भी थोड़ा सा अलग तरीके से जा रहा है कि कभी सागर की गहराई में जाने की तमन्ना है, कभी सा कवियों ने भी मुझे इस तरीके से नहीं सुना होगा, लेकिन मैं आज कुछ अलग तरीके से पढ़ता हूं। शायद मंचों पर मैं राष्ट्रवाद की बात बहुत करता रहा हूं, आज समापन भी मैं एक आध छोटे से गीत से करूंगा, लेकिन कुछ ऐसा सुनाना चाहता हूं बलिया महोत्सव में कहीं, जो कभी आपने भी शायद नहीं सुना होगा मुझसे या कहीं मंच ने भी नहीं सुना होगा कि कभी सागर की गहराई में जाने की तमन्ना है, कभी आकाश के तारों को पाने की तमन्ना है, अभी वो सीख ना पाया जमीं पे चैन से रहना। अगली पंक्ति संभाल संभालिएगा, अगर दिल तक पहुंच जाए तो आपके हाथ उठे कि अभी वो सीख ना पाया जमीं पे चैन से रहना, सुना है चांद पे भी घर बनाने की तमन्ना है, सुना है।
ओए हे भाई वाह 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 गजेंद्र जी वाह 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 वाह
तालियां कमजोर थी, अच्छी बात पे एक बार तालियां होनी चाहिए। सुना है चांद पे भी घर बनाने की तमन्ना है, तमन्ना कोई दिल में हो सरे बाजार मत करना, तमन्ना कोई दिल में हो सरे बाजार मत करना। अगली पंक्ति फिर संभालिएगा, अहिंसा की बात करता हूं कि तमन्ना कोई दिल में हो सरे बाजार मत करना, अगर नफरत भी हो दिल में जुबां से वार मत करना, अगर नफरत भी हो दिल में।
भाई वाह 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 वाह
ये मोहल्ला शांत है, या तो आप तक बात नहीं पहुंच रही है या मेरी आवाज नहीं पहुंच रही है, मेरे दिल की आवाज है, अगर आप थोड़ा सा साथ दीजिएगा। अगर नफरत भी हो दिल में जुबां से वार मत करना, है एक बाजार ये दुनिया यहाँ हर चीज बिकती है, अगर हो प्यार दिल में प्यार का व्यापार मत करना, अगर हो प्यार सच्चा प्यार।
हाय हाय भाई वाह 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 भाई बढ़िया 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 बढ़िया
और अगला एक मुक्तक देता हूं जीवन से जुड़ा हुआ, बनो कुछ भी जमाने। किसी शायर ने बहुत खूब कहा, आज फराज साहब से बात हो रही थी मैं कि किसी शायर ने कहा कि बहुत थोड़ी सी ऊंचाई पाके लोग थोड़ा धन वैभव पद प्रतिष्ठा किसी भी तरीके से मिल जाती है तो अहंकार में डूब जाते हैं कि कितने कमजर्फ हैं ये गुब्बारे, चंद सांसों में फूल जाते हैं और थोड़ी सी ऊंचाई पाते ही अपनी औकात भूल जाते हैं।
क्या बात है भाई वाह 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 वाह।
तब कहीं एक छोटा सा कलमकार क्या कहता है कि मिले कुछ भी जमाने के लिए नासूर मत होना, बनो कुछ भी जमाने के लिए नासूर मत होना। अगली पंक्ति फिर आपके दिल पर दस्तक देगी कि मिले कुछ भी जमाने के लिए नासूर मत होना, उड़ो आकाश में कितना जमी से दूर मत होना, उड़ो नभू में।
भाई वाह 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 वाह।
अच्छी पंक्तियों पे Ballia वालों की अच्छी तालियां मिलनी चाहिए। उड़ो आकाश में कितना जमी से दूर मत होना, और बदलते वक्त के तेवर कहाँ कोई समझ पाया, कभी तुम शोहरतों के दौर में मगरूर मत होना, कभी तुम शोहरतों के दौर। और एक मुक्तक कहता हूं, हिंदुस्तान बोलता है। हिंदुस्तान क्या बोलता है? भारत की संस्कृति भीवादी संस्कृति, मैं भी ठीक हो सकता हूं, तुम भी ठीक सकते हो। अयम निजः परोवेति गणना लघु चेतसाम उदार चरित नाम तु वसुधैव कुटुंबकम बोलता है कि कभी अंधियार को उजियार। अपने आस पड़ोस में बहुत सारे लोग हैं जो हिंदुस्तान से नफरत करते हैं, लेकिन जब कहीं फंस जाते हैं यूक्रेन में तो तिरंगा उनकी जान बचाता है, ये आप जानते हैं।
क्या बात है भाई,
वो हिंदुस्तान का राष्ट्रीय ध्वज है पूरी दुनिया में। तब कहना चाहता हूं कि कभी अंधियार को उजियार कहना सीख, अगर बात समझ जाए तो आपका समर्थन मिलना चाहिए। कभी अंधियार को उजियार कहना सीख ना पाया, मैं गंगा जल हूँ नालों संग बहना सीख ना पाया। और जुबां पे प्यार के नगमे दिलों में नफरती दलदल, जुबां पे प्यार के नगमे दिलों में नफरती दलदल, मैं ऐसे दोस्तों के संग रहना सीख ना पाया, मैं ऐसे दोस्तों। एक मुक्तक और कहता हूं कि दिलों के बीच दूरी से बड़ी दूरी नहीं होती, दिलों सारी दूरियां दिलों की होती हैं दुनिया में। हजारों किलोमीटर की दूरी पर रहने वाले लोग बहुत नजदीक हो सकते हैं और कभी-कभी एक छत के नीचे रहने वाले लोग बहुत दूर हो जाते हैं।
क्या बात है भाई, वाह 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 वाह।
दोस्तों, अगर आपके मन तक पहुंचे कि दिलों के, और एक अगली पंक्ति जो आती है, पूरी दुनिया की राजनीति एक शब्द के चारों ओर घूमती है, वो शब्द है गरीबी, मुफलिसी, पावर्टी, गरीबी हटाओ, अंत्योदय, सर्वहारा, अलग-अलग तरीके से राजनीति होती है। तब कहता है कवि कि दिलों के बीच दूरी से बड़ी दूरी नहीं होती, संभालिएगा पंक्ति कि दिलों के बीच दूरी से बड़ी दूरी नहीं होती, गरीबी से बड़ी कोई भी मजबूरी नहीं होती, गरीबी से बड़ी कोई भी मजबूरी नहीं होती। और कभी कोई सिकंदर हो कि अफलातून ने चाही, तमन्ना हर किसी की हर समय
पूरी नहीं होती। भाई वाह वाह वाह
पूरी नहीं होती तमन्ना। और एक मैं राष्ट्रवाद की एक दो बातें करके अपना स्थान लूंगा। और राष्ट्रवाद क्या है? मेरा राष्ट्रवाद कुछ इस तरीके से है कि जमान, जमाने में मुकद्दर से ही ये पैगाम आता है, लहू कोई वतन का जब वतन के काम आता है, और करोड़ों जी रहे दुनिया में लेकिन सच यही यारो, वतन पे जान लुटाए जो जहां में नाम पाता है, वतन में जान लुटाए जो।
भाई वाह वाह,
और जमी होती है अपनी और गगन अपना ही होता है, हवाएं फूल खुशबू और चमन अपना ही होता है, बसालें घर कहीं और किसी मिट्टी के हो जाएं, मगर है सच यही अपना वतन
अपना ही होता है।
अपना ही होता है। बलिया की धरती को प्रणाम करते हुए एक गीत पढ़ना चाहता हूं। एक तो दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये पहली दीपावली ऐसी है जब भगवान श्री राम अपने मंदिर में विराजमान हैं अयोध्या जी में, और ये अद्भुत दृश्य हम साक्षी हैं उसके। साढ़े पांच सौ वर्षों ने में करोड़ों लोगों ने बलिदान दिया इस दिन को देखने के लिए, लेकिन हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हमारे प्रभु श्री राम जी का मंदिर निर्माण हो रहा है। और दूसरा एक और विषय है, राजनीति से इतर होके सुनी, सोचिएगा इस बात को कि कहीं कैस्पियन सागर से लेके आप अगर भौगोलिक दृश्य देखेंगे, कैस्पियन सागर से लेके ईरान, इराक, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इधर म्यांमार चले जाइएगा, उधर चले जाएगा बृहत्तर भारत, थाईलैंड, इंडोनेशिया, बाली द्वीप, ये सब कुछ आपके हमारे पूर्वजों के शौर्य पराक्रम धर्म संस्कृति के प्रमाण अभी तक विराजमान है। हम सिकुड़ते चले गए, लेकिन हम आज भी इस चीज को देख रहे हैं। कश्मीर से 370 धारा हटाई गई तो बहुत सारे विषय आए। एक छोटा सा गीत पढ़ना चाहता हूं, अगर आपका मन हो तो एक बार ताली बजा के मुझे आदेशित कीजिएगा और मेरा साथ भी दे सकते हैं आप। कि उग्रवाद को धता बताकर तीन रंग का गान लिखा, कि उग्रवाद को धता बताकर तीन रंग का गान लिखा, घाटी के चप्पे चप्पे पर हमने हिंदुस्तान लिखा, घाटी के चप्पे चप्पे पर, आइए आवाज आनी चाहिए, घाटी के चप्पे चप्पे पर
हिंदुस्तान लिखा।
हटा के धारा 370 संविधान का मान लिखा, घाटी के चप्पे चप्पे पर।
लाल खून से जब होती नित हिम शिखरों की माला थी, संविधान की आंखों में आंसू सीने में ज्वाला थी। अमर तिरंगा चौराहों पर जहां जलाया जाता था, अमर तिरंगा चौराहों पर जहां जलाया जाता था, मासूमों को गद्दारी का पाठ पढ़ाया जाता था। तो घायल झीलों और चिनारों, घायल झीलों और चिनारों पर मरहम वरदान लिखा, घाटी के चप्पे चप्पे पर।
भाई वाह वाह वाह,
ताली जरा आनी चाहिए जोरदार। घाटी के चप्पे चप्पे पर भारत जिंदाबाद बोलती नदियों की हर धारा है, भारत जिंदाबाद। और एक नारा लगाते रहे राष्ट्रवादी लोग, उसको मैंने अपने गीत में प्रयोग किया। मैं देखना चाहता हूं आपके मन तक पहुंचती है बात तो, कि भारत जिंदाबाद बोलती नदियों की हर धारा है, भारत जिंदाबाद बोलती नदियों की हर धारा है, जहां हुए बलिदान मुखर्जी, आवाज ढंग से नहीं आई, जहां हुए बलिदान मुखर्जी, वो कश्मीर हमारा है जी, वो सारे का सारा है। दिल्ली के सिंहासन ने जीने का जलवा सिखा दिया, दिल्ली के सिंहासन ने जीने का जलवा सिखा दिया, उग्रवाद के आकाओं को साफ आईना दिखा दिया। तो सदियों तक होते आए, सदियों तक होते आए बलिदानों का सम्मान लिखा, घाटी के चप्पे चप्पे पर
हमने हिंदुस्तान लिखा।
घाटी के चप्पे चप्पे पर हमने हिंदुस्तान लिखा। हटा के धारा 370 संविधान का मान लिखा, घाटी के चप्पे चप्पे पर हमने हिंदुस्तान लिखा, हमने हिंदुस्तान। एक बार हाथ उठा के जय घोष हो जाए, बोलो भारत माता की वंदे। वह तुम्हारी याद में जब अब्र होगा लाल पूछेंगे, गुजारे किस तरह दिन महीने साल पूछेंगे। अभी इन खुशनुमा लम्हात को मैं अलविदा कह दूं, मिलेंगे फिर कभी तो फिर तुम्हारा हाल पूछेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत श्रेष्ठ काव्य पाठ आदरणीय गजेंद्र जी ने।